हेलो दोस्तों वेलकम टू माई चानल टेश्ट 24 इंदी दोस्तों आज की इस वीडियो में लोग बात करेंगे रियल्मी एक्समान मैक्स स्मार्टफोन में मिलने वाले रियल्मी C.07 अपडेट के बारे में दोस्तों आपको अच्छे से पता होगा कि जब से रियल्मी एक्समान मैक्स उजक्स को रियल्मी C.07 का अपडेट दिया गया है उसके बास से उनका स्मार्टफोन काफी ज़्यादा लैक कर रहा है और उन्हें काफी सारे बक्स देखने को मिलने हैं तो अगर आप भी यह जानना चाहते हैं तो वीडियो को बिना इसकीप की अध्यान से देखते रहीगा और उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजेगा तो चलिए और अधिक आपका समय ना लेते हुए हम आज की इस वीडियो को स्टाट करते हैं तो दोस्तो मैं आपको बता दो Realme X7 Max में जो अब तक का सबसे लेटेस्ट अपडेट C.0 से बने ये काफी सारे यूजर्स को रिसीव हो चुका है बताते हैं कि हमें एक हफ़ता एक मन्त हो चुका है यूजर्स करते हुए तो मुझे क्या क्या बक्स और क्या नए फीचर्स देखने को मिले हैं तो बात करें दोस्तो मुझे इस अपडेट को करने के बाद से मेरी फोन की बैटरी काफी ज़्यादा कम चली है बैटरी वाले प्रॉब्लम मुझे C.07 अपडेट में काफी ज़्यादा देखने को मिली है और स्मार्ट फून हलका फूलका हीट भी हो रहा है पहले उतना हीट नहीं होता था बट गर्मी के बज़र से भी हो सकता है लेकिन इस अपडेट के बाद से मेरा फून कुछ ज़्यादा ही हीट हो रहा है और बात करें दोस्तो इसके बैटरी लाइफ की तो बैटरी लाइफ हो पहले जितना नहीं चल लाइए और उसके बात करें कि charging speed तो charging speed हलका सा slow हो चुका इस update के बाद से उसके बाद बात करें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे देखने को मिले यह वो है इसका स्कीन काफी ज़्यादा लग कर रहा है जी यहां दोस्तो अपडेट के पहले या इसकीन लग नहीं करता था बट अभी कोई भी ब्राउजर या फिर कोई भी विशाइड अगर ओपन करते हैं तो इसकीन काफी ज़्यादा लग करना ज़कता है जैसे लगता है कि फोन हैंग हो रहा है उसके बाद बात करें दोस्तों इसका fingerprint अच्छे से वर्क कर नहीं करता है कई बार fingerprint कैच कर लेता है बट maximum चांस ऐसा होता है कि आपका fingerprint कैच नहीं करेगा आपको fix fingerprint लॉग स्किन करके लगाना पड़िए तो fingerprint भी अच्छे से वर्क करना ही करता है इस अब्डिट के बाद से और काफी ज़्यादा slow हो चुका में कुछ ज़्यादा ही नए features देखने को नहीं मिले हैं तो बात कर ले तो वही दोस्तों आपको लॉक इसकिन पे कुछ always on display में कुछ नए features कर दिए गया है जहाला कि यह special features नाम से एक function add किया गया इसमें कुछ features quick access ऐसे कुछ features यह पहले भी थे ऐसे कुछ features add किया गया है कुछ खास features इसमें मुझे देखने को नहीं मिला है तो काफी सारे लोग पूछते हैं कि अगर उन्होंने अभी तक update नहीं किया है तो क्या उन्हें realme 3.0 update कर लेना चाहिए तो आपके स्मार्टफोन में काफी सारे बक्स देखने को मिलेंगे हाला कि काफी सारे लोगों को अभी भी देखने को मिलने हैं calling से related SIM support नहीं कर रहा है वाइफाई स्पीड नेटवर्क की स्पीड कम हो चुका है और SIM में नेटवर्क नहीं आ रहा है स्मार्टफोन आप्डेट के बाद से देखने को मिलने हैं हाला कि पहले बीजी माई भी आपका 90 fps पर चल जाता है अपडेट के बाद से बीजी माई 90 fps पर नहीं कर रहा है तो यह सारे प्रवल्लम आपको update के बाद से देखने को मिलेंगे इसलिए आप wait कीजिएगा next update आता ह लेकिन अगर आप अपडेट नहीं की हैं तो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा है आप अभी अपडेट मत कीजिएगा लेकिन अगर आप अपडेट कर लिए तो प्लीज कमेंट करके हमें पताए कि आपको क्या-क्या नए बॉक्स देखने को मिले हैं ताकि realme के पास तक कि हम बात पहुंचा सकें और नया अपडेट आये तो उसमें सारे बॉक्स फिक्स हो चुके हैं तो उम्हीद है आज की यह वीडियो देखने के बाद आपको सारे डाउट से लगबग क्लियर हो गया हां काफी सारे लोग पूछ रहे हैं कि realme c.08 वाला अपडेट कब तक दे मुझे कुछ reply देखने को मिलता है मैं इसके उपर भी वीडियो बना के आपको बता दूँगा उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तो आज की इस वीडियो में बसे एक छोटी सी जनकारी से एर करने थी उम्हीद है वीडियो पसंद आई होगी वीडियो सब्सक्राइब लिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए आज की इस वीडियो को मैं इसमाप करते हैं जाहिन